Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोग यहां पर NCERT geography class 11 की पाठ्यपुस्तक भारत भौतिक पर्यावरण से संबंधित इसके प्रश्नों को देख रहे हैं। आज इसी क्रम में आपका यहाँ पर चैप्टर नंबर 4 है। यहाँ पर हम जलवायु से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, मानसून के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, मानसून से अभिप्राय ऐसी जलवायु से है जिसमें ऋतु के अनुसार पवनों की दिशा में उत्क्रमण हो जाता है। अगला है, भारत की जलवायु उष्ण मानसूनी है जो दक्षिणी एवं दक्षिणी पूर्वी एशिया में पाई जाती है। मानसून शब्द की उत्पत्ति जो ही है अरबी भाषा का एक शब्द है मौसम। इसका शाब्दिक अर्थ होता है मौसम, इससे इसकी उत्पत्ति हुई है। और मानसून का अर्थ है एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में ऋतु के अनुसार जो परिवर्तन होता है उसको मानसून के रूप में देखा जाता है। उत्क्रमण या परिवर्तन होता है उसको मानसून के रूप में देखा जाता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। भारत की जलवायु जो है उष्ण मानसूनी है और इस प्रकार की जलवायु जो है ये आपके दक्षिणी और दक्षिण पूर्वी एशिया में पाई जाती है। अगर आप एशिया का मैप देखेंगे तो एशिया में भारत दक्षिण में पड़ता है। और उष्ण मानसूनी होने का रीजन क्या है? क्योंकि भारत के मध्य भाग से कर्क रेखा होकर गुजर रही है। कर्क रेखा हमारे 8 स्टेट से होकर गुजर रही है। और आपका जो प्रायद्वीपीय वाला रीजन है ये तो उष्णकटिबंध में आ जाता है, ऊपर वाला रीजन उपोष्णकटिबंध में आ जाता है। लेकिन हमारा जो उपोष्णकटिबंध है वो बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं है। उसका रीजन ये है कि हमारे यहाँ उत्तर में हिमालय पर्वत एक प्रैरी की भांति खड़ा हुआ है जो कि ऊपर से आने वाली ध्रुवीय हवाओं को भारत में प्रवेश करने से रोकता है। यही कारण है कि हमारा देश उष्ण मानसूनी बोला जाता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका 1 और 2 कथन दोनों ही सही है। तो आंसर है आपका सी, 1 और 2 दोनों। दूसरा प्रश्न है आपका, मौसम और जलवायु के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, मौसम वायुमंडल की क्षणिक अवस्था है। सेकंड, जलवायु का तात्पर्य अपेक्षाकृत लंबे समय की मौसमी दशाओं के औसत से होता है। अगला है, भारत की जलवायु में प्रादेशिक भिन्नताएं देखने को नहीं मिलती। देखिए मौसम जो है ये वायुमंडल की क्षणिक अवस्था होती है। जैसे आप देखते नहीं है कि सुबह मौसम आज तो मौसम बहुत सुहावना है, अगले ही पल कुछ घंटे बाद बादल हो जाते हैं, फिर वर्षा होने लगती है। तो मौसम क्या है, वायुमंडल की क्षणिक अवस्था है, यानी पल पल पर बदलता रहता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। जबकि जो जलवायु का तात्पर्य है ये अपेक्षाकृत लंबे समय की मौसमी दशाओं के औसत से है।
आप ये देखेंगे कि जलवायु लगभग इसमें 30 या 40 साल या उससे ज़्यादा सालों के मौसम का अध्ययन करके जलवायु का एक निष्कर्ष निकाला जाता है कि किसी क्षेत्र की जलवायु कैसी है, आर्द्र है, शुष्क है या मरुस्थलीय है। तो जलवायु का तात्पर्य क्या है? अपेक्षाकृत लंबे समय की मौसमी दशाओं के औसत से होता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। भारत की जलवायु में प्रादेशिक भिन्नताएं देखने को नहीं मिलती, ये गलत है। भारत की जलवायु में प्रादेशिक भिन्नताएं देखने को मिलती हैं। हमारे यहाँ मरुस्थल से लेकर सवाना प्रकार या फिर अर्ध शुष्क, शुष्क या फिर आपकी देखेंगे जो आर्द्र पर्णपाती वाली जो जलवायु है जहाँ पे बहुत ज़्यादा वर्षा होती है, वो सारी जलवायु हमारे यहाँ देखने को मिलती है। यानी हमारे यहाँ हमारी जो भौगोलिक उच्चावच है उसकी वजह से हमारे यहाँ हमारी जो जलवायु में प्रादेशिक भिन्नताएं देखने को मिलती हैं, जबकि यहाँ लिखा हुआ है नहीं मिलती हैं। तो यहाँ पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आंसर है सेकंड का ए, केवल एक और दो। तीसरा प्रश्न है अब आपका, भारतीय वर्षण की प्रादेशिक विविधताओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है। पहला है, हिमालय में वर्षण मुख्यतः हिमपात के रूप में होता है। उत्तरी मैदान में वर्षा की मात्रा पश्चिम से पूर्व की ओर घटती जाती है। तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों में वर्षा शरद ऋतु के आरंभ में होती है। देखिए, बात करें हिमालय में, तो हिमालय में जो वर्षण होता है वो हिम के रूप में होता है और देश के शेष भाग में ये वर्षा के रूप में होता है। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। उत्तरी मैदान की में जो वर्षा होती है वो बंगाल की खाड़ी की शाखा से होती है, यानी जो मानसून की बंगाल की खाड़ी शाखा होती है इसके जरिए उत्तरी मैदान में अधिकतर वर्षा होती है। तो जो बंगाल की खाड़ी शाखा जो है ये पूर्व से एंटर करती है और पश्चिम की ओर आगे बढ़ती है। तो जैसे जैसे ये शाखा आगे बढ़ती जाती है इसमें नमी की मात्रा कम होती जाती है। यही कारण है कि इसमें जो वर्षा की मात्रा है ये पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है, ना कि पश्चिम से पूर्व। तो आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। तीसरा वाला कथन यहाँ बिल्कुल सही है कि तमिलनाडु के जो तटीय प्रदेश हैं इसमें वर्षा जो होती है वो शरद ऋतु के आरंभ में होती है, यानी कि अक्टूबर नवंबर के महीने में लौटते हुए मानसून से इसमें वर्षा होती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी सही है, केवल सेकंड वाला कथन गलत है। तो आंसर है आपका बी, केवल सेकंड। चौथा प्रश्न है अब आपका, भारत की जलवायु के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, भारत की जलवायु में उष्णकटिबंधीय एवं शीतोष्णकटिबंधीय दोनों जलवायु की विशेषताएं उपस्थित हैं। भारत में कर्क रेखा के उत्तरी भाग में कम दैनिक एवं वार्षिक तापांतर पाया जाता है। भारत के दक्षिणी भाग में उच्च दैनिक तथा वार्षिक तापांतर के साथ विषम जलवायु पाई जाती है। देखिए, बात करें भारत की, तो भारत के मध्य से आपकी कर्क रेखा जा रही है। कर्क रेखा के नीचे वाला जो पोर्शन है आपका, यानी प्रायद्वीपीय भारत वाला जो पोर्शन है, ये आपका उष्णकटिबंध में आ जाता है और ऊपर वाला जो हिस्सा है ये शीतोष्णकटिबंध में आ जाता है। तो इस वजह से भारत की जलवायु में उष्णकटिबंधीय और शीतोष्णकटिबंधीय दोनों जलवायु की विशेषताएं देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पे बताया गया है सेकंड में कि भारत में कर्क रेखा के उत्तरी भाग में, यानी इस वाले भाग में कम दैनिक और वार्षिक तापांतर पाया जाता है। कम दैनिक का मतलब क्या है? अब हम एग्जाम्पल ले लेते हैं थार का रेगिस्तान, थार डेजर्ट का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो थार में दिन के समय का तापमान 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है और रात के समय का तापमान लगभग 1 या 2 डिग्री सेल्सियस के आसपास आ जाता है। यानी आप ये देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो दैनिक तापांतर है काफ़ी ज़्यादा है, दोनों का जो ताप का अंतर है काफ़ी ज़्यादा है। इसी प्रकार उत्तर भारत में जो वार्षिक तापांतर होता है, वार्षिक का मतलब क्या है कि गर्मियों में जो तापमान है और सर्दियों में जो तापमान है वो भी अंतर काफ़ी ज़्यादा आता है। जबकि अगर हम साउथ की बात कर लें तो साउथ में दैनिक तापांतर यानी दिन और रात का जो तापांतर है वो लगभग समान रहता है, यानी दिन के समय लगभग 30 या 32 डिग्री के सेल्सियस के आसपास और रात के समय 27 या 28 के आसपास, यानी बहुत ज़्यादा अंतर यहाँ पे नहीं आ रहा है। उसी प्रकार साउथ में कोई स्पष्ट शीत ऋतु नहीं होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी भी नहीं पड़ती है, तो यहाँ पर वार्षिक तापांतर में भी अंतर देखने को मिलता है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि कर्क रेखा के उत्तरी भाग में उच्च दैनिक और उच्च वार्षिक तापांतर पाया जाता है और यहाँ पर आपको विषम जलवायु देखने को मिलेगी। उत्तर भारत में आपको विषम जलवायु देखने को मिलेगी। उसका रीजन ये है विषम जलवायु का क्योंकि ये समुद्र से काफी दूर है, इस वजह से यहाँ पे समकारी प्रभाव समुद्र का देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है भारत में कर्क रेखा के उत्तरी भाग में कम दैनिक और वार्षिक तापांतर पाया जाता है। नहीं, कर्क रेखा के उत्तरी भाग में नहीं बल्कि कर्क रेखा के दक्षिणी भाग में कम दैनिक और वार्षिक तापांतर पाया जाता है। यहाँ पे लिखा हुआ है भारत के दक्षिणी भाग में उच्च दैनिक और वार्षिक तापांतर के साथ विषम जलवायु पाई जाती है। नहीं, भारत के उत्तरी भाग में, यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट रिवर्स कर दिए गए हैं, तो भारत के उत्तरी भाग में उच्च दैनिक और वार्षिक तापांतर के साथ विषम जलवायु पाई जाती है। तो मैंने आपको यहाँ पर दोनों एग्जाम्पल देके समझा दिए हैं, आपके मन में बात क्लियर हो गई होगी। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सत्य है, तो आंसर है आपका केवल एक। पांचवा प्रश्न है आपका, भारतीय जलवायु के संबंध में हिमालय पर्वत की भूमिका से संबंधित नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है। पहला है हिमालय पर्वत एक जलवायु विभाजक की भांति कार्य करता है। अगला है हिमालय पर्वत भारतीय उपमहाद्वीप में वर्षा का कारण बनता है। देखिए, हिमालय पर्वत भारत के उत्तर में अवस्थित है और हिमालय पर्वत एक प्रहरी की भांति खड़ा हुआ है। आपके हिमालय के उत्तर में जो आपका साइबेरिया वाला रीजन है या उत्तरी ध्रुव वाला रीजन है, जहां पर आपकी ठंडी हवाएं बनती हैं जो कि भारत की ओर प्रवाहित होती हैं, इनको भारत में प्रवेश करने से ये रोकता है। यानी एक अभेद्य दुर्ग की भांति हिमालय पर्वत खड़ा हुआ है जो कि आपकी साइबेरिया से आने वाली हवाओं को भारत में प्रवेश करने से रोकता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। इस प्रकार ये जलवायु विभाजक की भांति कार्य करता है। दूसरा रीजन ये है कि भारतीय उपमहाद्वीप में जो आपका दक्षिण पश्चिमी मानसून की शाखा जो आती है, इसको रोककर भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी मैदानों में वर्षा का ये कारण भी बनता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। तो यहाँ पर आपका एक और दो कथन दोनों ही सही है। यहाँ पर कोई भी कथन असत्य नहीं है, तो आंसर होगा डी। ना तो पहला असत्य है और ना ही दूसरा असत्य है। तो पांचवें का आंसर है डी वाला। छठवां प्रश्न है आपका, नीचे दिए गए कथन एवं कारणों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कथन कारण सही है या नहीं है।
कथन है, कोंकण तट तथा मालाबार तट के निवासी तापमान की विषमता और ऋतु परिवर्तन का अनुभव नहीं कर पाते। कारण, लंबी तटीय रेखा के कारण भारत के विस्तृत तटीय प्रदेशों में विषम जलवायु पाई जाती है। देखिए, कोंकण तट यानी कि आपका महाराष्ट्र और गोवा वाला तट जो है, मालाबार कर्नाटक और केरल वाला जो तट है, तो यहाँ पर रहने वाले निवासियों को तापमान की विषमता का मतलब क्या है, जो दैनिक तापांतर है या वार्षिक तापांतर है, या फिर जो ऋतुओं का परिवर्तन होता है, जैसे आप देखते हैं ग्रीष्म ऋतु, शीत ऋतु, इन सब चीज़ों का इन लोगों को अनुभव नहीं होता है। उसका रीजन ये है क्योंकि ये दोनों क्षेत्र जो हैं समुद्र से जुड़े हुए हैं और समुद्र जो होता है ना तो बहुत जल्दी गर्म होता है और ना ही बहुत जल्दी ठंडा होता है। तो इस वजह से यहाँ पर समुद्र के निकट होने की वजह से यहाँ पर समुद्र का समकारी प्रभाव पाया जाता है। तो यहाँ की जलवायु सम है। तो यहाँ पर कारण बताया गया कि लंबी तटीय रेखा के कारण भारत के विस्तृत तटीय प्रदेशों में विषम जलवायु पाई नहीं, विषम नहीं पाई जाती है बल्कि सम जलवायु पाई जाती है। यहाँ पर कथन बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पे कारण में विषम जलवायु लिखी हुई है, इस वजह से कारण गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा सी वाला। ए सही है परंतु आर गलत है। अगर विषम की जगह सम लिखा होता तो आपका कथन कारण सही हो जाता। यहाँ पे छठवें का आंसर है सी वाला। सातवां प्रश्न है आपका, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, ऊंचाई के साथ तापमान घटता है, विरल वायु के कारण पर्वतीय प्रदेश मैदानों की तुलना में अधिक ठंडे होते हैं। अगला है, जून और जुलाई के बीच पश्चिमी घाट तथा असम के पवनाभिमुखी ढाल अधिक वर्षा प्राप्त करते हैं। देखिए, पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। जैसे जैसे हम ऊंचाई पर बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे तापमान में गिरावट आती जाती है और ऊपर बढ़ने पर जो वायु की सघनता है वो भी कम होती जाती है, यानी वायु जो है विरल होती जाती है। तो विरल वायु के कारण पर्वतीय प्रदेश मैदानों की तुलना में अधिक ठंडे होते हैं। तो पहला वाला कथन यहाँ बिल्कुल सही है। जून और जुलाई के बीच जो आपका पश्चिमी घाट है और असम के पवनाभिमुखी ढाल हैं, यहाँ पर अधिक वर्षा होती है, क्योंकि पवनाभिमुखी ढाल जो होते हैं ये जो बारिश करने वाली पवनें हैं इनको रोककर अपने पवन विमुखी ढाल वाली दिशा में अच्छी खासी वर्षा प्राप्त करती हैं, जबकि इसके अपोजिट वाला जो वृष्टि छाया प्रदेश है ये पूरा सूखा रहता है। तो यहाँ पर आपका 1 और 2 कथन दोनों ही सही हैं। तो आंसर है आपका सी, 1 और 2 दोनों। आठवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कारण भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी है? चक्रवाती अवदाब, मानसून की वापसी, दक्षिण पश्चिम मानसून या पश्चिमी विक्षोभ। पश्चिमी विक्षोभ के कारण भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु में वर्षा होती है। पश्चिमी विक्षोभ चक्रवात का निर्माण भूमध्य सागर पर होता है। भारत में शीतकालीन रात्रियों में तापमान बढ़ना इनके आने का संकेत है। तो यहां पर आपका सही आंसर है 8वें का डी वाला।
नौवां प्रश्न है आपका, पश्चिमी विक्षोभ के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है। पहला है, पश्चिमी विक्षोभ काला सागर में उत्पन्न होते हैं, भारत में इनका प्रवेश पश्चिमी जेट प्रवाह द्वारा होता है। देखिए पहला वाला कथन गलत है, जैसा कि अभी मैंने बताया था इनका निर्माण जो है काला सागर पर नहीं होता है, बल्कि इनका निर्माण भूमध्य सागर पर होता है, यानी ये भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं और जाड़े के मौसम में पश्चिम और उत्तर पश्चिम में भारत में ये प्रवेश करते हैं। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। भारत में पश्चिमी विक्षोभों का प्रवेश जो है पश्चिमी जेट के द्वारा होता है। शीत ऋतु में रात्रि में तापमान में वृद्धि इन विक्षोभों के आने का पूर्व संकेत है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है, पहला वाला कथन यहां पर गलत है। तो आंसर है आपका नौवें का ए, केवल एक। 10वां प्रश्न है आपका, ये पवनें तिब्बत के पठार के समानांतर हिमालय के उत्तर में एशिया महाद्वीप पर चलती हैं। तिब्बत की उच्च भूमि इन पवनों के प्रभावों के मार्ग में अवरोधक का काम करती है, जिसके परिणाम स्वरूप ये पवनें दो भागों में बंट जाती हैं। इसकी एक शाखा तिब्बत के पठार के उत्तर में और दूसरी शाखा हिमालय के दक्षिण में पूर्व की ओर बढ़ती है। उपरोक्त विवरण किससे संबंधित है? ध्रुवीय पवनों से, जेट प्रवाह से, पश्चिमी विक्षोभ से, स्थलीय पवनों से। देखिए ये ऊपर जो विवरण दिया गया है ये जेट प्रवाह से संबंधित है। भारत में जेट धाराएं ग्रीष्म ऋतु में छोड़कर पूरे वर्ष हिमालय के दक्षिण में पूर्व की ओर से प्रवाहित होती हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है 10वें का बी वाला, यानी ये पूरा विवरण जो दिया हुआ है ये जेट प्रवाह से संबंधित है। तो यहाँ पर सही आंसर है आपका 10वें का बी वाला। 11वां प्रश्न है आपका, जेट प्रवाह और ऊपरी वायु परिसंचरण के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, जेट स्ट्रीम का संचरण ऊपरी क्षोभ मंडल में 9 से 13 किलोमीटर की संकरी पट्टी में पश्चिम से पूर्व दिशा में दोनों गोलार्धों में 20 डिग्री अक्षांशों से ध्रुवों के मध्य होता है। ऊपरी वायु संचरण के निर्माण में पृथ्वी के धरातल के निकट वायुमंडलीय दाब की भिन्नताओं की कोई भूमिका नहीं होती। देखिए पहले तो जान लेते हैं जेट प्रवाह की जो संकल्पना है इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, कैसे जेट प्रवाह इनका नाम पड़ा। सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान जब जापान और अमेरिका के मध्य युद्ध छिड़ा हुआ था, एक तरफ जापान है एक तरफ आपका नॉर्थ अमेरिका है, तो नॉर्थ अमेरिका के जो जहाज थे जो जापान की ओर जा रहे थे, यानी जापान नॉर्थ अमेरिका से पूर्व में पड़ता है, तो इन जहाज़ों को पूर्व में जाने पर अपने ऊपरी क्षोभ मंडल में एक विशेष प्रकार के प्रवाह का कह सकते हैं विरोध सहना पड़ा। इसकी वजह से इनके विमानों की जो गति थी बहुत ज़्यादा कम हो जा रही थी। और जब वही विमान जापान से नॉर्थ अमेरिका की तरफ वापस आ रहे थे तो उनकी गति में 4 गुना इजाफा हो जा रहा था। तो ऐसे करके इन्हें समझ आया कि ऊपरी परिसंचरण में यानी ऊपरी क्षोभमंडल की सीमा में कोई ऐसा वायु परिसंचरण मौजूद है जो कि विमानों की गति को कम कर रहा है और उनको बढ़ा रहा है। यानी उनके अगर विपरीत जा रहे हैं, इस परिसंचरण के विपरीत जा रहे हैं तो विमानों की गति कम हो जा रही है और इस परिसंचरण के साथ आ रहे हैं तो विमानों की गति बढ़ जा रही है। तो ऐसे में ही इस संकल्पना का विकास हो जाता है कि ऊपरी जो पट्टी है ये जेट प्रभाव वाली पट्टी है। बाद में इस पर और ज़्यादा रिसर्च वगैरह हुई है तो इसकी सीमा जो क्लियर हो गई है कि ये संचरण जो है ऊपरी क्षोभमंडल में 9 से 13 किलोमीटर की जो सक्रिय पट्टी है इसमें पाया जाता है और ये पश्चिम से पूर्व की ओर बहती है। जेट प्रवाह जो है पश्चिम से पूर्व की दिशा में चल रहा है और ये दोनों ही गोलार्धों में, उत्तरी गोलार्ध में भी है, दक्षिणी गोलार्ध में भी है। यानी उत्तरी गोलार्ध में 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी गोलार्ध में 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बाद यानी नॉर्थ पोल और साउथ पोल तक ये जा रहा है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। इसके निर्माण में किसी प्रकार का वायुमंडलीय दाब, धरातल का जो वायुमंडलीय दाब है, उच्च दाब निम्न दाब, इसका कोई भूमिका यहाँ पर नहीं होता है। तो यहाँ पर आपका पहला और दूसरा कथन दोनों ही सही है। तो आंसर है आपका सी, 1 और 2 दोनों। 12वां प्रश्न है आपका, अंत है उष्णकटिबंधीय अवसरण क्षेत्र ITCZ के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है ये विषुवतीय अक्षांशों में विस्तृत गर्त एवं उच्च दाब का क्षेत्र होता है। अगला है सूर्य की स्थिति में परिवर्तन के साथ यह क्षेत्र उत्तर या दक्षिण की ओर खिसकता है। देखिए अंतः उष्णकटिबंधीय अवसरण क्षेत्र जो है ये विषुवतीय अक्षांशों में एक विस्तृत गर्त और निम्न दाब का क्षेत्र होता है। यानी ये उच्च दाब का क्षेत्र नहीं होता है बल्कि ये निम्न दाब का गड्ढा होता है, जिसको भरने के लिए उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध दोनों गोलार्धों से हवाएं चल पड़ती हैं। यानी यह वह क्षेत्र है जहां पर उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें आपस में आकर मिलती हैं। तो पहला वाला कथन गलत हो जाएगा क्योंकि यह उच्च दाब का क्षेत्र नहीं है बल्कि निम्न दाब का क्षेत्र होता है। इसकी स्थिति में परिवर्तन होता रहता है। सूर्य की आभासी गति के साथ ये उत्तरायण और दक्षिणायन, यानी जैसे जैसे सूर्य उत्तरायण या दक्षिणायन होता है वैसे वैसे आपका ITCZ भी उत्तरायण या दक्षिणायन खिसकता रहता है। तो यहाँ पर सेकंड वाला कथन सही है। तो यहाँ पर आंसर है आपका बी, केवल सेकंड वाला। 13वां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कारक भारतीय जलवायु को प्रभावित करता है या करते हैं? अल नीनो, पूर्वी जेट धाराएं, पश्चिमी जेट धाराएं, तिब्बत का पठार। उपरोक्त सभी कारक भारतीय जलवायु को प्रभावित करते हैं, जिसमें अल नीनो एक जटिल मौसम तंत्र है और ये हर 3 या 4 साल के बाद प्रकट होता है। इसकी वजह से संसार भर के विभिन्न भागों में सूखा और बाढ़ जैसे हालात देखने को मिलते हैं। पूर्वी जेट धाराएं भारत में पश्चिम बंगाल की खाड़ी में बनने वाले चक्रवातों को भारत में लेकर आती हैं और इसकी वजह से भारत के पूर्वी भागों में, खास करके तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में जमकर वर्षा होती है।
पश्चिमी जेट धाराएं, पश्चिमी जेट धाराओं की वजह से भारत में जाड़े के मौसम में उत्तर पश्चिमी भागों में वर्षा होती है, तो यहाँ पर आपका ये भी है। चौथा है तिब्बत का पठार। तिब्बत का पठार संपूर्ण भारतीय प्रायद्वीप में दबाव प्रणाली के परिवर्तन का प्रमुख कारण है और इसके कारण इसका भारतीय मानसून पर भी असर पड़ता है। तो यहाँ पर आपका चौथा कारक भी इसमें शामिल है। यहाँ पर चारों ही कारक शामिल हैं, तो आंसर है आपका डी, उपरोक्त सभी। 14वां प्रश्न है आपका, अल नीनो के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही नहीं है? पहला है, इसके कारण भारत के अधिकतर भागों में मानसून का आगमन 5 से 12 दिन पहले हो जाता था। अगला है, ठंडी पेरू जलधारा के स्थान पर अस्थायी तौर पर गर्म जलधारा के विकास को अल नीनो का नाम दिया गया है। यह धारा क्रिसमस के समय बहना शुरू करती है। अल नीनो की उपस्थिति समुद्र की सतह के तापमान को बढ़ा देती है और उस क्षेत्र में व्यापारिक पवनों को शिथिल कर देती है। देखिए, अल नीनो का जो शाब्दिक अर्थ है, इसका अर्थ है बालक ईसा, क्योंकि यह धारा जो है आपके दिसंबर महीने में क्रिसमस के आसपास बहना स्टार्ट करती है और यह धारा क्रिसमस के आसपास बहना स्टार्ट करती है। आप ये देखेंगे कि अल नीनो की वजह से जो ठंडी पेरू की जलधारा है ये अस्थायी तौर पर हम्बोल्ट की गर्म जलधारा से रिप्लेस हो जाती है और इस घटना को अल नीनो का नाम दिया जाता है। अल नीनो की उपस्थिति की वजह से समुद्र की सतह का तापमान बढ़ जाता है और उस क्षेत्र में व्यापारिक पवनों को कहीं ना कहीं ये शिथिल कर देती है। तो इस वजह से पूरे विश्व में जो मौसमी परिघटनाएं हैं इनमें भी परिवर्तन आ जाता है। अल नीनो की वजह से भारत में मानसून डिले हो जाता है, यानी मानसून पहले नहीं आता है बल्कि मानसून आने में लगभग 5 से 12 दिनों की देरी हो जाती है। ये पहले नहीं आ जाता है बल्कि इसमें देरी हो जाती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका पूछा गया है कौन सा कथन आपका सही नहीं है, केवल पहला वाला कथन सही नहीं है, तो आंसर है आपका 14 का ए। 15वां प्रश्न है आपका, भारत में मानसून के प्रस्फोट के लिए निम्नलिखित में से किसे जिम्मेदार माना जाता है? पश्चिमी जेट प्रवाह, पूर्वी जेट प्रवाह, व्यापारिक पवनें, स्थानीय पवनें। मानसून के आगमन के समय सामान्य वर्षा में अचानक वृद्धि हो जाती है और लगातार यह कई दिनों तक बनी रहती है। इसे मानसून प्रस्फोट या मानसून फटना बोलते हैं। और भारत में पूर्वी जेट प्रवाह जो है ये भारत में मानसून प्रस्फोट के लिए जिम्मेदार माना जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है 15 का बी वाला। 16वां प्रश्न है आपका, भारतीय मानसून के संबंध में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, मानसूनी पवनें नियमित पवनें होती हैं। अगला है, भारत में वर्षा लाने वाला एकमात्र तंत्र अरब सागर से उठने वाली दक्षिण पश्चिम मानसून धारा है। अगला है, भारतीय द्वीपों पर मानसून की सबसे पहली वर्षा होती है।
देखिए, पहला वाला कथन गलत है। मानसूनी पवनें नियमित नहीं है बल्कि इनकी प्रकृति स्पंदमान है। तो यहां पर पहला वाला कथन आपका गलत हो जाएगा। ये जो आपकी पवनें हैं ये उष्णकटिबंधीय समुद्रों के ऊपर प्रवाह के दौरान विभिन्न वायुमंडलीय अवस्थाओं से प्रभावित होती हैं और भारतीय मानसून का जो समय है वो जून के आरंभ से लेकर मध्य सितंबर तक का होता है। भारत में वर्षा लाने वाले आपके दो तंत्र हैं। इनमें से पहला तंत्र जो है ये बंगाल की खाड़ी या उससे भी आगे पूर्व में दक्षिण चीन सागर में पैदा होता है और इससे उत्तरी भारत के मैदानी भागों में वर्षा होती है। दूसरा तंत्र जो है ये अरब सागर से उठने वाली दक्षिण पश्चिम मानसून धारा है, इससे आपके पश्चिमी तट पर वर्षा होती है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। मानसूनी पवनों के द्वारा जो सबसे पहली वर्षा होती है वो आपकी द्वीपों पर होती है, यानी भारतीय द्वीपों पर सबसे पहली वर्षा मानसूनी पवनों के द्वारा होती है। और मानसून की जब वापसी भी होती है तो सबसे बाद में वर्षा जो है, मानसून की वापसी की जो सबसे बाद की वर्षा होती है वो भी इन्हीं द्वीपों पर ही होती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन सही है, एक और दो गलत है, तो आंसर है यहाँ पर सी, केवल तीसरा वाला कथन सत्य है। 17वां प्रश्न है अब आपका, भारतीय मानसून की अरब सागर शाखा एवं बंगाल की खाड़ी शाखा कहां पर मिलती हैं? छोटा नागपुर पठार में, पूर्वी हिमालयी क्षेत्र में, पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र में, गंगा के मैदान के उत्तर पश्चिमी भाग में। मानसून भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिणी छोर से प्रवेश करता है। इसके बाद ये दो भागों में बंट जाता है, अरब सागर शाखा और बंगाल की खाड़ी शाखा। अरब सागर शाखा और बंगाल की खाड़ी शाखा दोनों का जो मिलन होता है ये गंगा के मैदान के उत्तर पश्चिम भाग में होता है। तो यहां पर आपका सही आंसर है 17 का डी वाला। 18वां प्रश्न है अब आपका, मानसून में विच्छेद के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, दक्षिण पश्चिम मानसून काल में कुछ दिनों तक वर्षा होने के बाद यदि एक या दो या कई सप्ताह तक वर्षा ना हो तो इसे मानसून विच्छेद कहा जाता है। अगला है, उत्तर भारत के मैदान में मानसून विच्छेद उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की संख्या कम हो जाने से होता है। अगला है यहाँ पर पश्चिमी तट पर मानसूनी विच्छेद का प्रमुख कारण उष्ण चक्रवातों का आना है। देखिए, आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। दक्षिण पश्चिम मानसून काल में कुछ दिनों तक वर्षा होने के बाद यदि एक या दो सप्ताह के लिए अगर वर्षा नहीं होती है तो इसको मानसून विच्छेद के रूप में जाना जाता है। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला जो कथन है आपका, ये वाला जो कथन दिया हुआ उत्तर भारत के मैदान में मानसून विच्छेद जो है ये उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की संख्या कम हो जाने की वजह से होता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है, यानी कि ये उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की संख्या कम हो जाने की वजह से और आपके ITCZ की जो स्थिति है इसमें बदलाव की वजह से आपके उत्तर भारत के मैदानों में मानसून का विच्छेद होता है। यहाँ पे लिखा गया पश्चिमी तट पर मानसून विच्छेद का प्रमुख कारण उष्ण चक्रवातों का आना है। नहीं, पश्चिमी तट पर मानसून विच्छेद तब होता है जब आपकी आर्द्र पवनें हैं वो तट के समानांतर चलने लगती हैं। जब आर्द्र पवनें तट के समानांतर बहने लगती हैं, तब पश्चिमी तट पर आपका मानसून का विच्छेद होता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। केवल 1 और 2 कथन सही है, तो आंसर है आपका ए, केवल 18 का ए, यानी केवल 1 और 2। 19वां प्रश्न है आपका, मानसून के निवर्तन के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, मानसून के पीछे हटने या लौट जाने को मानसून का निवर्तन कहते हैं। अगला है, लौटती हुई मानसूनी पवनें बंगाल की खाड़ी से जलवाष्प ग्रहण करके तमिलनाडु के तट पर वर्षा करती हैं। देखिए पहला वाला कथन बिल्कुल सही है, मानसून के पीछे हटने या लौट जाने को मानसून का निवर्तन कहा जाता है और सितंबर के आरंभ से उत्तर पश्चिमी भारत के मानसून पीछे हटने लगती है और मध्य अक्टूबर तक ये दक्षिणी भारत को छोड़ शेष समस्त भारत से ये पीछे हट जाती, निवर्तित हो जाती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। जो लौटती हुई मानसूनी पवनें हैं ये बंगाल की खाड़ी से जलवाष्प ग्रहण कर लेती हैं और ऐसे करके शरद ऋतु के आरंभ में तमिलनाडु के तट पर ये वर्षा करती हैं। तो यहाँ पर आपका 1 और 2 कथन दोनों ही सही हैं। आंसर है आपका सी, यानी 1 और 2 दोनों। 20वां प्रश्न है आपका, जाड़े के आरंभ में तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों में वर्षा किस कारण होती है? दक्षिण पश्चिमी मानसून, उत्तर पूर्वी मानसून, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात या स्थानीय वायु परिसंचरण। देखिए जाड़े के मौसम में आपके तमिलनाडु के तट पर जो वर्षा होती है ये उत्तर पूर्वी मानसून की वजह से होती है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है 20 में का बी, यानी जो आपकी उत्तर पूर्वी मानसून की जो शाखा है, बंगाल की खाड़ी वाली शाखा है, जब ये वहां से लौट कर आती है और बंगाल की खाड़ी से अपने साथ नमी को ग्रहण कर लेती है तो इसके तमिलनाडु के तट पर टकराने से वहां पर जमकर वर्षा होती है। ये प्रश्न आपकी अभ्यास प्रश्नावली से है। यहाँ पर आपका सही आंसर है 20 में का बी वाला। 21वां प्रश्न है आपका, शीत ऋतु में उत्तरी भारत में अधिक ठंड पड़ने के प्रमुख कारण कौन से हैं? समुद्र के समकारी प्रभाव से दूर स्थिति, उत्तर पूर्वी मानसून, निकटवर्ती हिमालय की श्रेणियों में हिमपात, पश्चिमी विक्षोभ। देखिए शीत ऋतु में उत्तरी भारत में अधिक ठंड पड़ने का सबसे पहला कारण आपका ये है समुद्र के समकारी प्रभाव से दूर स्थिति। आपके पंजाब, हरियाणा और राजस्थान राज्य समुद्र के समकारी प्रभाव से दूर स्थित हैं, इस वजह से ये राज्य महाद्वीपीय जलवायु का अनुभव करते हैं। उत्तर पूर्वी मानसून, उत्तर पूर्वी मानसून जो है आपके प्रायद्वीपीय भारत को प्रभावित करता है, ना कि उत्तरी भारत को। तो यहां पर सेकंड वाला कथन इसमें शामिल नहीं है। निकटवर्ती हिमालय की श्रेणियों में हिमपात, निकटवर्ती हिमालय की श्रेणियों में हिमपात होने की वजह से यहां पर शीतलहर जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। पश्चिमी विक्षोभ, पश्चिमी विक्षोभ आपके भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं और पश्चिमी जेट के द्वारा ही भारत में इनका प्रवेश होता है। इनके आने से भारत की जो हिमालय वाली हिमालय वाली श्रृंखलाएं हैं वहां पर हिमपात होता है और बाद बाकी उत्तर पश्चिमी रीजन में जमकर वर्षा होती है, तो इस वजह से भी ठंडक बढ़ जाती है। तो यहाँ पर 1, 3 और 4 सही है, तो यहाँ पर सही आंसर है 21 का डी, केवल 1, 3 और 4। 22वां प्रश्न है आपका, भारतीय उपमहाद्वीप में शीत ऋतु की विशेषताओं के संबंध में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है। पहला है, शीत ऋतु में भारतीय उपमहाद्वीप के तटीय भागों में तापांतर अधिक होता है और उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में कम होता है। इस ऋतु में देश में उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें प्रवाहित होती हैं। अगला है, शीत ऋतु में उत्तरी मैदान विशेष रूप से उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी क्षेत्र पश्चिमी विक्षोभ कहे जाने वाले चक्रवाती विक्षोभ से प्रभावित होते हैं। देखिए पहला वाला कथन जो है ये गलत है। तापांतर का अर्थ क्या होता है? तापांतर का जो अर्थ है तापमान में अंतर। शीत ऋतु में तटीय भागों में समुद्र के समकारी प्रभाव और भूमध्य रेखा की निकटता की वजह से यहाँ पर तापमान में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आता है। यानी आपके भारतीय उपमहाद्वीप के तटीय भागों में शीत ऋतु में जो तापमान है इसमें अंतर बहुत कम होता है, क्योंकि समकारी प्रभाव है और नीचे भूमध्य रेखा गुजर रही है, क्योंकि पूरा ये क्षेत्र उष्णकटिबंध में है, तो यहाँ पर तापांतर हमें ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है। वहीं जो उत्तर पश्चिमी वाला जो रीजन है यहाँ पर तापांतर बहुत ज़्यादा होता है, यानी अधिक होता है। यानी आपका गंगा का जो मैदान है यहाँ पर आपको तापांतर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन यहाँ बिल्कुल सही है आपका कि इस ऋतु में देश में उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें प्रवाहित होती हैं और ये स्थल से समुद्र की ओर बहती हैं, इसलिए देश के अधिकतर भागों में शुष्क मौसम आपको देखने को मिलेगा। रीजन ये है क्योंकि आपके उत्तर भारत में एक उच्च दाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है, सूर्य दक्षिणायन होता है, सूर्य जो है नीचे की तरफ होता है, दक्षिणी गोलार्ध में होता है, और दक्षिणी गोलार्ध में होने की वजह से क्या है वहां पर निम्न दाब का क्षेत्र बन जाता है। तो आपके उच्च दाब वाले क्षेत्र से हवाएं जो होती हैं निम्न दाब के क्षेत्र को भरने के लिए चल पड़ती हैं। तो इस वजह से आप ये देखेंगे कि ये हवाएं स्थल से ही चलती हैं, तो इनमें नमी नहीं होती है। इस वजह से आपको उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों की वजह से देश में शुष्क मौसम देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। तीसरा वाला कथन यहाँ बिल्कुल सही है। शीत ऋतु में उत्तरी मैदान विशेष रूप से उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र पश्चिमी विक्षोभ कहे जाने वाले चक्रवाती विक्षोभ से प्रभावित होते हैं। तो ये तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है। पश्चिमी विक्षोभ का निर्माण भूमध्य सागर पर होता है और भारत में इनका आगमन पश्चिमी जेट प्रवाह के द्वारा होता है। इसकी वजह से सर्दियों की रातों में तापमान बढ़ जाता है और हिमालयी क्षेत्रों में हिमपात होता है और अधिकतर क्षेत्रों में वर्षा होती है। तो यहाँ पर आपका केवल पहला कथन गलत है, तो आंसर है आपका ए, केवल पहला वाला कथन असत्य है। तो 22वें का आंसर है ए वाला। 23वां प्रश्न है आपका, भारत में ग्रीष्म ऋतु के संबंध में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, भारत में ग्रीष्म ऋतु में तापमान उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत की ओर बढ़ता है। अगला है, भारत के उत्तर पश्चिम में अंतः उष्णकटिबंधीय अवसरण क्षेत्र के केंद्र में दोपहर के बाद लू चलती है।
अगला है, दक्षिणी भारत में ग्रीष्म ऋतु मृदु होती है और उत्तरी भारत जैसी प्रखर नहीं होती। देखिए पहला वाला कथन यहाँ पर गलत है। भारत में गर्मी के महीनों में तापमान उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत की ओर न बढ़कर तटों से भीतर की ओर बढ़ता है, क्योंकि तटीय भागों में समताप रेखाएं तट के समानांतर उत्तर दक्षिण दिशा में फैली हुई हैं और इस वजह से आप ये देखेंगे तापमान जो है उत्तर से दक्षिण की ओर न बढ़कर तटों से भीतर की ओर बढ़ता है। तो पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन यहाँ बिल्कुल सही है। ग्रीष्म ऋतु में भारत के उत्तर पश्चिम में ITCZ के केंद्र में दोपहर के बाद लू के नाम से विख्यात शुष्क और तप्त हवाएं चलती हैं। कभी कभी ये देर शाम तक जारी रहती हैं और इस हवा का सीधा प्रभाव घातक हो जाता है। आप ये देखेंगे ये आंधियां जो होती हैं अस्थायी रूप से लोगों को आराम दिलाती हैं क्योंकि ये तापमान को कम कर देती हैं, तो ये लू के नाम से जानी जाती हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है। दक्षिणी भारत में ग्रीष्म ऋतु में जो ग्रीष्म ऋतु होती है ये मृदु होती है। उत्तर भारत जैसा यहाँ पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नहीं पाया जाता। उसका रीजन ये है क्योंकि समुद्र से पास होने की वजह से समुद्र का समकारी प्रभाव यहाँ पर होता है और उस तरह की ग्रीष्म ऋतु यहाँ पर नहीं पाई जाती जैसे कि उत्तर भारत में पाई जाती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका केवल 2 और 3 कथन सही है, तो आंसर है आपका सी, केवल 2 और 3। 24वां प्रश्न है आपका, ग्रीष्म ऋतु में आने वाले कुछ स्थानीय तूफानों और उनसे लाभान्वित फसलों के संदर्भ में कौन से युग्म सही सुमेलित हैं? आम्र वर्षा आम की फसल के लिए, फूलों वाली बौछार फूलों की खेती के लिए, काल वैशाखी चाय और पटसन के लिए। देखिए आम्र वर्षा जो है ये ग्रीष्म ऋतु के खत्म होते होते पूर्व मानसून बौछार पड़ती है और ये केरल और तटीय कर्नाटक में आम की फसल के लिए लाभदायक है क्योंकि ये आमों को जल्दी पकने में सहायता देती है। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन ये गलत है। जो फूलों वाली बौछार बोली जाती है तो इससे केरल और निकटवर्ती कहवा उत्पादक क्षेत्रों में कहवा के फूल खिलने लगते हैं। यानी ये फूलों की खेती से संबंधित नहीं है बल्कि कहवा जो कॉफी है कॉफी के उत्पादन से संबंधित है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। काल वैसाखी, असम और पश्चिम बंगाल में वैसाख के महीने में शाम को चलने वाली भयंकर और विनाशकारी वर्षायुक्त पवनें जो होती हैं उनको काल वैसाखी कहा जाता है। इसका अर्थ है वैसाख के महीने में आने वाली तबाही। जो आपकी काल वैसाखी है ये चाय और पटसन और चावल के लिए ये पवनें अच्छी हैं। असम में इनको बारदोली चीड़ा कहा जाता है, यानी असम में इनका जो नाम है काल वैसाखी ना होकर वहां पर इनको बारदोली छीड़ा या फिर पीड़ा भी बोलते हैं, बारदोली चीड़ा के नाम से जाना जाता है। तो यहां पर आपका पहला और तीसरा कथन सही है, तो आंसर है आपका बी, केवल 1 और 3।
25वां प्रश्न है आपका, भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून के आगमन के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, जून के महीने में उत्तर पश्चिमी मैदानों में निम्न वायुदाब की दशाएं हिंद महासागर से आने वाली दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनों को आकर्षित कर लेती हैं। अगला है, भूमध्य रेखा को पार करके इनकी दिशा दक्षिण पश्चिमी हो जाती है, इसी कारण इन्हें दक्षिण पश्चिमी मानसून कहा जाता है। जून के महीने में आपका जो उत्तर पश्चिमी मैदान है यहाँ पर एक निम्न वायुदाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है, क्योंकि उस समय सूर्य उत्तरायण होता है, इस वजह से यहाँ पर एक निम्न वायुदाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है, जिसको भरने के लिए दक्षिणी गोलार्ध के उच्च वायुदाब वाले क्षेत्र से हवाएं चल पड़ती हैं। तो ये पवनें जो चलती हैं इनको दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें कहते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। भूमध्य रेखा को पार करने पर जो दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें हैं इनकी दिशा बदल जाती है और इन्हें फिर दक्षिण पश्चिमी मानसून के रूप में जाना जाता है। आपने कोरियोलिस बल के बारे में जाना होगा, फेरल का नियम भी जाना होगा। फेरल के नियम में बताया गया है कि जब पवनें उत्तरी गोलार्ध से दक्षिणी गोलार्ध या दक्षिणी गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध में जाती है तो उनकी दिशा परिवर्तित हो जाती है। यही कारण है कि यहाँ पर पवनों की जो दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें हैं जब ये उत्तरी गोलार्ध में एंटर करती हैं तो इनकी दिशा दक्षिण पश्चिमी हो जाती है। तो यहाँ पर 1 और 2 कथन दोनों ही सही हैं। तो आंसर है आपका सी, 1 और 2 दोनों। 26वां प्रश्न है आपका, भारतीय मानसून की अरब सागर शाखा और बंगाल की खाड़ी शाखा कहाँ मिलती हैं? थार के रेगिस्तान में, पूर्वी हिमालयी क्षेत्र में, नीलगिरी की पहाड़ियों पर, गंगा के मैदान में। देखिए भारतीय मानसून की जो अरब सागर शाखा है और बंगाल की खाड़ी शाखा जो है ये गंगा के मैदान में दोनों शाखाएं जाकर मिलती हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है 26 का डी वाला। 27वां प्रश्न है आपका, मराठवाड़ा, पुणे और बंगलुरु में कम वर्षा होने का प्रमुख कारण क्या है? यानी ये जो क्षेत्र हैं इनमें कम वर्षा क्यों होती है? यहाँ वनों का प्रतिशत बहुत कम है। ये क्षेत्र पश्चिमी घाट के वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित हैं। इन क्षेत्रों में प्रदूषण का अत्यधिक होना या इन क्षेत्रों में नगरीकरण का अत्यधिक होना। देखिए जो मराठवाड़ा, पुणे और बंगलुरु ये पश्चिमी घाट के वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ते हैं। इस वजह से जो आपका अरब सागर मानसून की जो अरब सागर शाखा है ये पश्चिमी घाट के पवनाभिमुखी ढाल पर अच्छी खासी वर्षा करती है, जबकि पवना विमुख ढाल जो है ये पूरा वर्षा से वंचित रह जाता है। तो यही रीजन है कि यहाँ पर ये वर्षा नहीं हो पाती है, क्योंकि ये वृष्टि छाया क्षेत्र में ये स्थान पड़ते हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है 27 का बी वाला, ये क्षेत्र पश्चिमी घाट के वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित है। 28वां प्रश्न है आपका, बंगाल की खाड़ी की मानसून पवनों के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है। पहला है, अंडमान निकोबार की पहाड़ियां इस शाखा के एक बड़े हिस्से को भारतीय उपमहाद्वीप की ओर विक्षेपित कर देती हैं। अगला है, इसकी एक शाखा गंगा के मैदान के साथ साथ पश्चिम की ओर बढ़ती है और पंजाब के मैदान तक पहुंचती है।
अगला है, इसकी दूसरी शाखा उत्तर और उत्तर पूर्व में ब्रह्मपुत्र घाटी के विस्तृत क्षेत्रों में वर्षा करती है। देखिए पहला वाला कथन गलत है। बंगाल की खाड़ी की जो मानसून पवनों की शाखा है ये म्यांमार के तट और दक्षिण पूर्वी बांग्लादेश के थोड़े से भाग से टकराती है। म्यांमार के तट पर अराकान योमा की जो पहाड़ियां हैं, यानी जिसको अराकान पहाड़ियां बोलते हैं, तो अराकान पहाड़ियों से टकराने के बाद इनकी दिशा परिवर्तित हो जाती है। यानी जो अराकान पहाड़ियां हैं ये बंगाल की खाड़ी शाखा के बड़े हिस्से को भारतीय उपमहाद्वीप की ओर विक्षेपित कर देती हैं। तो यहाँ पर पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। ये अंडमान निकोबार की पहाड़ियां नहीं करती हैं, बल्कि अराकान योमा की जो पहाड़ियां हैं यानी म्यांमार की जो पहाड़ियां हैं ये इसको विक्षेपित कर देती हैं। सेकंड है, इसकी एक शाखा गंगा के मैदान के साथ साथ पश्चिम की ओर बढ़ती है और पंजाब के मैदान तक पहुंचती है। देखिए ये आगे पहुंचकर दो शाखाओं में बट जाता है। एक शाखा आगे गंगा के मैदान के साथ साथ पश्चिम की ओर बढ़ती जाती है और पंजाब के मैदान तक पहुंचती है, और दूसरी शाखा जो है उत्तर और उत्तर पूर्व में ब्रह्मपुत्र घाटी में बढ़ती है और वहां पर विस्तृत क्षेत्रों में वर्षा करती है। ब्रह्मपुत्र घाटी की ही एक उपशाखा जो है मेघालय में स्थित गारो और खासी की पहाड़ियों से टकराती है और खासी की पहाड़ियों पर स्थित मासिनराम, यानी खासी की जो पहाड़ियों पर मासिनराम है ये विश्व में सबसे ज़्यादा वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान है। यानी मासिनराम में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है और ये आपकी खासी पहाड़ियों पर पाया जाता है। यानी ये स्थान जो है खासी पहाड़ियों पर स्थित है और ये आपका सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सत्य है, तो आंसर है आपका केवल 1, 28 का ए वाला। 29वां प्रश्न है आपका, वर्षा ऋतु में तमिलनाडु तट के शुष्क रहने के लिए कौन से कारक उत्तरदायी हैं? पहला है, तमिलनाडु का तट बंगाल की खाड़ी की मानसूनी पवनों के समानांतर पड़ता है। अगला है, यह दक्षिणी पश्चिमी मानसून की अरब सागर शाखा के वृष्टि क्षेत्र में स्थित है। देखिए पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। तमिलनाडु का तट जो है ये बंगाल की खाड़ी की मानसून पवनों के समानांतर पड़ता है, इस वजह से यहाँ पर वर्षा नहीं हो पाती है। और ये जो है दक्षिण पश्चिमी मानसून की जो अरब सागर शाखा के वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित है, इस वजह से भी यहाँ पे वर्षा नहीं हो पाती है, क्योंकि जो आपकी दक्षिण पश्चिमी मानसून की अरब सागर शाखा है ये आपकी सह्याद्री पर तो वर्षा कर देती है, सह्याद्री के पवना विमुखी ढाल पर वर्षा कर देती है, लेकिन पवना विमुख ढाल पर वर्षा नहीं कर पाती है। तो यहाँ पर आपका 1 और 2 कथन दोनों ही सही हैं, तो आंसर है आपका सी, 1 और 2 दोनों। 30वां प्रश्न है आपका, मानसूनी वर्षा की विशेषताओं के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही नहीं है? यहाँ पर कोई गलत है वो आपको बताना है। पहला है, दक्षिण पश्चिम मानसून से प्राप्त होने वाली वर्षा मौसमी है। अगला है, मानसूनी वर्षा मुख्य रूप से उच्चावच अथवा भू आकृति द्वारा नियंत्रित होती है। अगला है, समुद्र से दूरी बढ़ने के साथ मानसूनी वर्षा की मात्रा घटने लगती है। अगला है, मानसूनी वर्षा का स्थानिक वितरण एक समान है। देखिए पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। दक्षिण पश्चिमी मानसून से प्राप्त होने वाली वर्षा मौसमी है और ये जून से सितंबर के बीच हमें प्राप्त होती है। ये जून से सितंबर के महीने के मध्य हमें ये वर्षा प्राप्त होती है।
मानसूनी वर्षा मुख्य रूप से उच्चावच अथवा भू आकृति द्वारा नियंत्रित होती है, ये बिल्कुल सही है। आप ये देखेंगे कि आपका जो पश्चिमी घाट है जिसको सह्याद्री बोलते हैं, इसका पवनाभिमुख ढाल है, यहाँ पर अच्छी खासी वर्षा हो जाती है। वहीं इसका जो पवन के विमुख ढाल है, पवन के बिल्कुल अपोजिट वाला ढाल है, यहाँ पर वर्षा नहीं होती है, ये सूखा रह जाता है। तो इससे बात से स्पष्ट हो जाता है कि मानसूनी वर्षा मुख्य रूप से उच्चावच या फिर भू आकृति के द्वारा नियंत्रित होती है। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन भी बिल्कुल सही है। समुद्र से दूरी बढ़ने के साथ साथ मानसूनी की मात्रा, वर्षा की मात्रा घटती जाती है, क्योंकि जो आपकी मानसूनी पवनें हैं इनमें नमी घटती जाती है। जैसे जैसे पवनें देश के आंतरिक भागों में आगे बढ़ती जाती हैं वैसे वैसे इनमें नमी की मात्रा घटती जाती है और उसी वजह से वर्षा की मात्रा भी घटती जाती है। मानसूनी वर्षा का स्थानिक वितरण एक समान है नहीं, मानसूनी वर्षा का जो स्थानिक वितरण है ये असमान है। कहीं कहीं पर 12 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है, कहीं कहीं पर 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा हो जाती है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है 30वें का डी वाला है, डी वाला कथन आपका गलत है। 31वां प्रश्न है आपका, भारतीय उपमहाद्वीप में मानसून के निवर्तन का प्रमुख कारण क्या है? पूर्वी जेट स्ट्रीम, सूर्य का दक्षिणायन होना, पश्चिमी विक्षोभ या उष्णकटिबंधीय चक्रवात। अक्टूबर और नवंबर के महीनों को मानसून के निवर्तन की ऋतु कहा जाता है, यानी मानसून के वापस लौटने की ऋतु कहा जाता है। सितंबर के अंत में सूर्य के दक्षिणायन होने की स्थिति में जो गंगा के मैदान पर स्थित निम्न वायुदाब का क्षेत्र होता है, ये भी दक्षिण की ओर खिसकना आरंभ कर देता है। इसकी वजह से दक्षिण पश्चिमी मानसून कमजोर पड़ने लगता है और ये मानसून वापस लौटने लगता है। तो यहाँ पर मेन रीजन है सूर्य का दक्षिणायन होना। यहाँ पर आपका सही आंसर है 31 का बी वाला। 32वां प्रश्न है आपका, कार्तिक मास की ऊष्मा का संबंध किससे है? मानसून विच्छेद से, मानसून के निवर्तन से, मानसून के आगमन से या मानसून के प्रस्फोट से। मानसून के निवर्तन की ऋतु में आकाश स्वच्छ हो जाता है और तापमान बढ़ने लगता है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि जो जमीन होती है, जमीन में अभी भी नमी होती है और उच्च तापमान और जो आर्द्रता की दशाएं जो होती हैं ये मौसम को कष्टकारी बना देती हैं। इसकी वजह से इस महीने को कार्तिक मास की ऊष्मा कहा जाता है। और ये जो घटना है कार्तिक मास की ऊष्मा, ये मानसून के निवर्तन से जुड़ी हुई है, क्योंकि मानसून पीछे लौट रहा होता है और जमीन में अभी भी नमी होती है, सूर्य की ऊष्मा अच्छी खासी मिल रही होती है, तो मौसम बहुत ज़्यादा उमस भरा या कष्टकारी हो जाता है। इसलिए इसको कार्तिक मास की ऊष्मा के रूप में जाना जाता है, यानी ये घटना मानसून के निवर्तन से जुड़ी हुई है। तो सही आंसर है 32 का बी वाला। 33वां प्रश्न है आपका, भारत के किन क्षेत्रों में वर्षा 200 सेंटीमीटर या उससे अधिक होती है? पश्चिमी घाट, कोरोमंडल तट, उत्तर पूर्व के उप हिमालयी क्षेत्र या मेघालय की पहाड़ियां। देखिए भारत में 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में आपका पश्चिमी घाट है। इसके अलावा उप हिमालयी क्षेत्र हैं, यानी उत्तर पूर्व के उप हिमालयी क्षेत्र हैं, मेघालय की पहाड़ियां हैं, यहां पर वर्षा 200 सेंटीमीटर से ऊपर होती है। कोरोमंडल तट जो है ये इसमें शामिल नहीं है, यानी कोरोमंडल तट इसमें नहीं आता है, कोरोमंडल तट पर वर्षा कम होती है। तो यहां पर सही आंसर है 1, 3 और 4। तो आंसर है 33 का सी वाला।
34वां प्रश्न है आपका, भारत के किन क्षेत्रों में वर्षा 50 सेंटीमीटर से कम होती है? लद्दाख, पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी राजस्थान, गुजरात। देखिए आपके अपर्याप्त वर्षा वाले क्षेत्रों में कर्नाटक और महाराष्ट्र वाले क्षेत्र, लद्दाख और पश्चिमी राजस्थान के अधिकतर भागों में 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है, लद्दाख में, पश्चिमी राजस्थान पर। पूर्वी राजस्थान और गुजरात वाले जो क्षेत्र हैं यहाँ पर 50 से लेकर 100 सेंटीमीटर के बीच वर्षा होती है, तो वो क्षेत्र इसमें नहीं आते हैं। तो यहाँ पर केवल 1 और 3 क्षेत्र इसमें आते हैं। तो आपका सही आंसर है ए वाला, केवल 1 और 3। 35वां प्रश्न है आपका, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है उष्णकटिबंधीय जलवायु जहां सारा साल औसत मासिक तापमान 18 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहता है। शुष्क जलवायु जहां तापमान की तुलना में वर्षण बहुत कम होता है। गर्म जलवायु जहां सबसे ठंडे महीने का औसत तापमान 18 डिग्री सेल्सियस और -3 डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है। बर्फीली जलवायु जहां सबसे गर्म महीने का तापमान 20 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है। देखिए कोपेन ने अपना जलवायु वर्गीकरण जो दिया है इसमें 5 प्रकार की जलवायु की बात की गई है। सबसे पहला है उष्णकटिबंधीय जलवायु, जहां पर सारा साल औसत तापमान 18 डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है, तो पहला वाला कथन यहां पर बिल्कुल सही है। सेकंड वाला है शुष्क जलवायु, जहां तापमान की तुलना में वर्षण बहुत कम होता है, इसलिए इसको शुष्क जलवायु कहा जाता है। तो यहां पर आपका बी वाला बिल्कुल सही है। शुष्क जलवायु में भी अर्ध शुष्क मरुस्थल आ जाते हैं और शुष्कता अधिक होने वाले भी मरुस्थल इसमें आ जाते हैं। दो प्रकार से भी इसको भी वर्गीकृत कर दिया गया है। गर्म जलवायु में कौन कौन से आते हैं? जहां सबसे ठंडे महीने का औसत तापमान 18 डिग्री सेल्सियस और सबसे बोला गया जहां सबसे ठंडे महीने का औसत तापमान 18 डिग्री सेल्सियस और -3 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहता है, ये आपका गर्म जलवायु बोली जाती है। बर्फीली जलवायु, बर्फीली जलवायु में जहां पर सबसे गर्म महीने का तापमान 20 डिग्री सेल्सियस नहीं बल्कि 10 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है, तो ये बर्फीली जलवायु बोली जाती है। एक हिम जलवायु और आती है जहां पर सबसे गर्म महीने का औसत तापमान 10 डिग्री सेल्सियस और सबसे ठंडे महीने का औसत तापमान -3 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है, उसको हिम जलवायु बोला जाता है। तो यहां पर आपका गलत आंसर है आपका 35 का डी वाला, तो आंसर है आपका डी। 36वां प्रश्न है अब आपका, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार भारत की जलवायु प्रदेशों के संबंध में कौन सा युग्म सही सुमेलित है? पहला है उष्णकटिबंधीय सवाना प्रकार, जिसको AW बोलते हैं, कोरोमंडल तट। अर्धशुष्क स्टेपी जलवायु BSHW के लिए है, पश्चिमी राजस्थान। ध्रुवीय प्रकार अरुणाचल प्रदेश। देखिए कोपेन के अनुसार भारत के जलवायु क्षेत्रों को 8 प्रदेशों में बांटा गया है। इसमें जो आपकी उष्णकटिबंधीय सवाना प्रकार की जलवायु है, जिसको AW यानी A capital है और W small है, ये सवाना प्रकार की जो जलवायु है ये कर्क वृत्त के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार के अधिकतर भाग में पाई जाती है, ना कि कोरोमंडल तट पर। कोरोमंडल तट पर जो जलवायु पाई जाती है वो आपकी AS पाई जाती है, W नहीं पाई जाती है, बल्कि AS वाली जलवायु आपकी तमिलनाडु के तट पर पाई जाती है।
ठीक है, यानी AS वाली शुष्क ग्रीष्म ऋतु वाली जो मानसूनी प्रकार की जलवायु है ये कोरोमंडल तट पर पाई जाती है, जबकि सवाना प्रकार की जलवायु जो है ये कर्कवृत्त के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार के अधिकतर भाग में पाई जाती है। अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु ये पश्चिमी राजस्थान में, ये बिल्कुल सही है, ये उत्तर पश्चिमी गुजरात, पश्चिमी राजस्थान और पंजाब के कुछ भागों में ये वाली पाई जाती है। तो यहाँ पर ए वाला कथन गलत है, सेकंड वाला सही है। ध्रुवीय प्रकार अरुणाचल प्रदेश, देखिए ध्रुवीय प्रकार की जलवायु को ई से डिनोट किया जाता है और ये जलवायु आपकी जम्मू एंड कश्मीर, इसके अलावा आपका हिमाचल रीजन में आ जाती है और उत्तराखंड में पाई जाती है। हिमाचल और यूके उत्तराखंड में पाई जाती है, ना कि अरुणाचल प्रदेश में। तो तीसरा वाला भी गलत है। यहां पर पूछा गया है कौन सा युग्म सही सुमेलित है, केवल बी वाला, यानी आंसर है आपका 36 का बी। 37वां प्रश्न है अब आपका, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार भारत में शुष्क शीत ऋतु वाला मानसून प्रकार की जलवायु कहां पाई जाती है? पश्चिमी तट में, कोरोमंडल तट में, गंगा के मैदान में या अरुणाचल प्रदेश में? देखिए भारत में यहां पूछा गया कौन सा शुष्क शीत ऋतु वाला, शुष्क शीत ऋतु वाला, तो देखिए शुष्क शीत ऋतु वाला जो जलवायु है भारत में ये गंगा के मैदान में पाई जाती है। तो यहां पर आपका सही आंसर है 37 का सी वाला, ये 37 का सी यहां पर सही आंसर है। गंगा के मैदान, पूर्वी राजस्थान, उत्तरी मध्य प्रदेश, उत्तर पूर्वी भारत का अधिकतर प्रदेश, यहां पर शुष्क शीत ऋतु वाली जलवायु पाई जाती है जिसको CWG से डिनोट किया जाता है। 38वां प्रश्न है अब आपका, मानसून और भारत के आर्थिक जीवन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, मानसूनी जलवायु की क्षेत्रीय विभिन्नता नाना प्रकार की फसलों को उगाने में सहायक है। अगला है, वर्षा की परिवर्तनीयता देश के कुछ भागों में सूखा अथवा बाढ़ का कारण बनती है। भारत की जलवायु की विभिन्नता के कारण यहाँ के भोजन, वस्त्र और आवास में विविधता उजागर होती है। देखिए पहला वाला कथन बिल्कुल सही है, मानसूनी जलवायु की जो क्षेत्रीय विभिन्नता है इसकी वजह से हम विभिन्न प्रकार की फसलों को उगा पाते हैं। तो पहला वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन भी सही है कि जो वर्षा की परिवर्तनीयता है इसकी वजह से देश के कुछ भागों में सूखा पड़ता है और वहीं जो आपके मैदानी भाग हैं उनमें बाढ़ भी आती है। भारत की जलवायु की वजह से यहाँ पर आप देखेंगे लोगों के भोजन में, वस्त्र में, आवास में विविधता उजागर होती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी सही है। यहाँ पर तीनों ही कथन सही हैं, तो आंसर है आपका डी, यानी उपरोक्त सभी। 39वां प्रश्न है अब आपका, ये आपके अभ्यास प्रश्नावली से है। भारत के कितने भूभाग पर 75 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा होती है? आधा, 2/3, 1/3, 3/4। भारत के 3/4 भूभाग पर 75 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा होती है। तो यहां पर सही आंसर है 39 का घा वाला।
40वां प्रश्न है आपका, दक्षिण भारत के संदर्भ में कौन सा तथ्य ठीक नहीं है? यहाँ दैनिक तापांतर कम होता है, यहाँ वार्षिक तापांतर कम होता है, यहाँ तापमान सारा वर्ष ऊंचा रहता है, यहाँ जलवायु विषम पाई जाती है। देखिए दक्षिण भारत चूंकि समुद्र के निकट है तो यहाँ पर समुद्र के वजह से समकारी प्रभाव पाया जाता है, तो यहाँ की जलवायु विषम नहीं है, बल्कि यहाँ की जलवायु कैसी है, सम जलवायु यहाँ पर पाई जाती है, ना कि विषम। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा 40 का घा वाला। 41वां प्रश्न है आपका, जब सूर्य दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा पर सीधा चमकता है तब निम्नलिखित में से क्या होता है? उत्तर पश्चिमी भारत में तापमान कम होने के कारण उच्च वायुदाब विकसित हो जाता है। उत्तर पश्चिमी भारत में तापमान बढ़ने के कारण निम्न वायुदाब विकसित हो जाता है। उत्तर पश्चिमी भारत में तापमान और वायुदाब में कोई परिवर्तन नहीं आता। उत्तर पश्चिमी भारत में झुलसा देने वाली तेज लू चलती है। देखिए जब सूर्य दक्षिणायन हो जाता है और दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा पर 22 दिसंबर को ये सीधा सीधा चमकता है, उस समय उत्तरी गोलार्ध में आपके भारत में जो उत्तरी मैदान है यहाँ पर एक उच्च दाब का क्षेत्र क्रिएट हो जाता है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा पर एक लो प्रेशर जोन यानी ITCZ create हो जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आपका 41 का का वाला, यानी उत्तर पश्चिमी भारत में तापमान कम होने के कारण यहाँ पर उच्च वायुदाब विकसित हो जाता है, जबकि दक्षिण में मकर रेखा पर निम्न वायुदाब का क्षेत्र बन जाता है। 42वां प्रश्न है आपका, कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार भारत में AS प्रकार की जलवायु कहाँ पाई जाती है? केरल और तटीय कर्नाटक में, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, कोरोमंडल तट पर, असम व अरुणाचल प्रदेश में। देखिए कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार भारत में AS प्रकार की जो जलवायु है, जिसको हमने हमें बताया था शुष्क ग्रीष्म ऋतु वाली मानसूनी प्रकार की जलवायु जो है ये कोरोमंडल तट में पाई जाती है। तो यहां पर आपका सही आंसर है 42 का गा वाला। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।